राजस्थान में गजट नोटिफिकेशन कैसे बनाएं? क्या आप राजस्थान में अपना गजट बनवाना चाहते हैं? अगर हाँ तो इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको गजट बनवाने की जानकारी बताने वाले हैं, इसीलिए पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। गजट एक कानूनी दस्तावेज है। इसका इस्तेमाल दस्तावेजों में कानूनी तरीके से नाम परिवर्तन के लिए किया जाता है। गजट को केंद्र सरकार द्वारा जारी किया जाता है। गजट बनवाने के लिए आपको इन तीन दस्तावेजों को बनवाना होगा। पहला एफिडेविट। एफिडेविट बनवाने के लिए आपको अपना या अपने माता पिता का नाम बदलने की पूरी जानकारी इकट्ठी करना है और किसी वकील से संपर्क करना है। आपका एफिडेविट बना दिया जाएगा। दूसरा, समाचार पत्र में प्रकाशन भेजना है। समाचार पत्र में प्रकाशन भेजने के लिए आपको एफिडेविट वाली सारी जानकारी इकट्ठी करनी है और अपने राज्य के भाषा के समाचार पत्र और अंग्रेजी दोनों भाषा के समाचार पत्र को चूज करना है और उसमें नाम परिवर्तन की जानकारी लिखकर प्रकाशन भेज देना है। फिर आपको नाम बदलने का आवेदन पत्र बनवाना होगा। इसको बनवाने के लिए आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा। जब तीनों दस्तावेज बन जाएंगे उसके बाद आपको इन्हीं तीनों दस्तावेजों को लेना है और गजट ऑफिस जो दिल्ली में स्थित है वहां ले जाकर जमा कर गजट के लिए अप्लाई कर देना है। जब आप गजट के लिए अप्लाई कर देंगे उसके 30 से 40 दिन के अंदर आपका गजट गवर्नमेंट की वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा। फिर वहां से आप अपना गजट डाउनलोड कर सकते हैं। अब हमें उम्मीद है इस वीडियो में बताई गई जानकारी की मदद से आप अपना गजट बनवा पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि ये सारा काम करवाने में हम आपकी हेल्प करें, यानी कि आपका गजट बनवाने में हम आपकी हेल्प करें, तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं। हमारी टीम आपकी पूरी हेल्प करेगी। Thank you so much.